हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। तो चलिए दोस्तों, आज बात करने वाले हैं इलेक्ट्रिकल power distribution, यानी कि इलेक्ट्रिकल power distribution के सभी प्रकार के प्रश्न को देखते हुए आगे बढ़ेंगे। अगर आप लोगों को किसी भी प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट हो तो आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा, आपको जवाब बहुत जल्द मिलेगा। और साथ ही साथ अगर आप लोग कोई भी टेक्निकल गवर्नमेंट एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। चाहे UPPCL TG2 का तैयारी कर रहे हैं, चाहे बीआरसी का तैयारी कर रहे हैं, चाहे एनपीसीएल का तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है लघु परिपथ की स्थिति में फ्यूज न उड़ने का कारण क्या है। अगर फ्यूज का फ्यूज नहीं उड़ रहा है, ठीक है ना, यानी कि जो फ्यूज होता है अगर नहीं उड़ रहा है तो इसका मेन कारण क्या है। तो देखिए अगर फ्यूज नहीं उड़ रहा है तो यानी कि फ्यूज का जो रेटिंग होगा काफ़ी ज़्यादा होगा। अगर फ्यूज का रेटिंग ज़्यादा होगा दोस्तों तो क्या होगा, यानी कि अगर रेटिंग ज़्यादा होगा तो फ्यूज, अ, कभी भी यानी कि उड़ नहीं सकता है। ऑप्शन पढ़ेंगे, ए में कह रहा है फ्यूज की रेटिंग कम है, अगर फ्यूज की रेटिंग अगर कम होगा तो क्या होगा, फ्यूज यानी कि उड़ जाएगा, है ना, क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा। लेकिन ऐसा तो इसमें है नहीं भाई, तो इसमें यानी कि बी में जो दिया हुआ है फ्यूज की रेटिंग बहुत अधिक होने के कारण क्या होता है, फ्यूज नहीं उड़ता है ना। तो करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन इसका बी सही हो जाए, क्योंकि बी में जो दिया हुआ है फ्यूज की रेटिंग बहुत अधिक है, ठीक है। अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है अति भार के विरुद्ध, अ, संरक्षण प्रदान करने हेतु किस रिले का प्रयोग किया जाता है। किसके लिए करा दोस्तों, अति भार के लिए कहा रहा है ना। देखिए ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा, और इसमें कह रहा अति भार के लिए, और दोस्तों यानी कि अति भार के लिए जो, अ, जो रिले प्रयोग करते हैं उसके बारे में बताना है, ठीक है ना। और दोस्तों यानी कि अति भार के लिए जो रिले प्रयोग करते हैं वो, अ, थर्मल रिले का प्रयोग करते हैं। किसका, थर्मल, ठीक है, रिले का प्रयोग करते हैं, थर्मल रिले का प्रयोग करते हैं, है ना। ऑप्शन पढ़ते हैं, ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है प्रतिबाधा रिले, इंपिडेंस रिले, तो इंपिडेंस रिले का उपयोग नहीं करते हैं अतिभार के लिए, है ना। ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक अट्रैक्टिव टाइप रिले का प्रयोग करते हैं ओनली फॉर जो है अतिभार से बचाने के लिए जो है यानी कि थर्मल रिले का प्रयोग करते हैं, जो कि ऑप्शन सी में दिया है थर्मल रिले। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। रही बात यानी कि लास्ट में जो दिया हुआ है दोस्तों बुकोल्ज रिले दिया हुआ है, और ये जो यूज करते हैं कहाँ पे करते हैं, तो ट्रांसफार्मर में करते हैं, और वो भी यानी कि जिस ट्रांसफार्मर में ऑयल भरा रहता है ना, ऑयल कोल्ड ट्रांसफार्मर में बकोल्ज रिले का प्रयोग किया जाता है ना, तो ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है कि परिपथ वियोजक का मूल कार्य क्या है, यानी कि परिपथ वियोजक जो होता है, ठीक है, जिसे सर्किट ब्रेकर कहते हैं ना, सर्किट ब्रेकर कहते हैं, इसका मेन कार्य क्या है, ठीक है, किसका भाई, सर्किट ब्रेकर का। और देखिए दोस्तों यानी कि सर्किट ब्रेकर का मेन कार्य क्या होता है, ऑप्शन ए में करा आर्क का शमन करना, बी में कह रहा परिवेशी वायु, वायु का आयनन करना, ठीक है, सी में कह रहा आर्किंग द्वारा वोल्टेज का संचरण करना, डी में कह रहा आर्क पैदा करना। तो देखिए दोस्तों यानी कि अर्थ सॉरी सर्किट ब्रेकर का जो मेन कार्य होता है, ठीक है, सर्किट ब्रेकर का दोस्तों ये जो मेन कार्य होता है वो आर्क का शमन करना, ठीक है, यानी कि एक्सटी एक्सक्यूशन, एक्सक्यूशन द आर्क, ठीक है, आर्क का यानी कि सामना करना, ऑप्शन ए में दिया हुआ है, है ना। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि बिजली के झटके से हुई क्षति की गंभीरता निम्नलिखित पर निर्भर करती है, यानी कि बिजली से जो झटका है ना वो लगता है और उससे जो क्षति होती है तो गंभीरता निम्नलिखित में से किस पर डिपेंड करता है। ऑप्शन ए में कह रहा प्रतिरोध और वोल्टेज, बी में कह रहा एम्पियर और समय अवधि, ठीक है, सी में कह रहा है वोल्टेज और समय अवधि, और डी में कह रहा है एम्पियर और प्रतिरोध। तो देखिए यानी कि सबसे यानी कि मेन फैक्ट जो इसमें समझने लायक है, ठीक है, ये समझने लायक है कि कितना एम्पियर से कितना यानी कि टाइम तक उस व्यक्ति को झटका लगा है, तो ये डिपेंड करता है। सबसे यानी कि मेन जो गंभीरता वाली बात है, कितना एम्पियर है ना, कितना, कितना एम्पियर का झटका लगा, ठीक है, कितना एम्पियर का झटका लगा, साथ ही साथ यानी कि कितना देर तक, यानी कि उसके बाद यानी कि टाइम जिसे अवधि कहेंगे, है ना, तो ये मेन डिपेंड करता है। ऑप्शन ए में तो कह रहा प्रतिरोध और वोल्टेज, तो इससे कोई मतलब है नहीं भाई, मेन फैक्टर जो है एम्पियर और समय है, अवधि है, जो कि ऑप्शन बी में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका भी सही हो जाएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िएगा, है ना। क्वेश्चंस में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार का परिपथ वियोजक निम्न वोल्टता और निम्न धारा के लिए अच्छा होगा, ठीक है, यानी कि वोल्टेज का वैल्यू भी कम होना चाहिए, साथ ही साथ यानी कि करंट का वैल्यू भी कम होना चाहिए, और दोनों गुण किसमें पाया जाता है उसके बारे में बताना है। तो ऑप्शन ए में कह रहा है यानी कि तेल परिपथ वियोजक, और तेल जिसे यानी कि ऑयल सर्किट ब्रेकर कहते हैं, इसका जो प्रयोग करते हैं दोस्तों 132 किलो वोल्ट तक प्रयोग में ले लेते हैं, ठीक है, कितना तक भाई, 132 किलो वोल्ट तक किसका प्रयोग करते हैं, ऑयल सर्किट ब्रेकर का प्रयोग करते हैं। रही बात बी में जो कह रहा है यानी कि मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ठीक है, तो ये निम्न वोल्टता और निम्न धारा के लिए यानी कि सबसे अच्छा जो होने वाला है वो मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होने वाला है ना, क्योंकि इसको जो है घर में बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। ऑप्शन बी में दिया है miniature circuit breaker, right answer की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। चलिए सी ऑप्शन पे बात करते हैं। सी ऑप्शन क्या दिया हुआ है, एयर सर्किट ब्रेकर दिया हुआ है, ठीक है, और जबकि डी में दिया हुआ है एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, और एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का जो प्रयोग करते हैं दोस्तों रेलवे में करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन आप लोगों से पूछ सकता है कि यानी कि रेलवे में किस प्रकार का सर्किट ब्रेकर का प्रयोग किया जाता है, तो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का प्रयोग करेंगे रेलवे में, है ना। और रही बात यानी कि एयर सर्किट ब्रेकर, ठीक है, यानी कि एयर सर्किट ब्रेकर को भी यूज में लेते हैं, लेकिन यानी कि इसका जो दोस्तों यानी कि एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का जो आवाज़ होता है ना, जो यानी कि जो चलता है और उससे यानी कि वाइब्रेशन जो होता है और आवाज़ जो होता है काफ़ी ज़्यादा होता है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा शोर पैदा करता है एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि प्रेशन लाइन में तांडित विरामक का प्रयोग निम्नलिखित के लिए किया जाता है, ठीक है, यानी कि प्रेशन लाइन, प्रेशन का मतलब क्या है, यानी कि lightning arrester are use in the transmission line for, यानी कि लाइटिंग अरेस्टर जो होता है दोस्तों, ठीक है, उसका प्रयोग हम निम्नलिखित में से किसके लिए करते हैं भाई? तो ऑप्शन ए में करा लाइन की सुरक्षा के लिए, बी में करा ट्रांसफार्मर की सुरक्षा, सी में करा यानी कि इनमें से दोनों के लिए, और डी में से करा यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, यानी कि प्रेशर लाइन में यानी कि तंडित है ना, तंडित विरामक जिसको लाइटिंग अरेस्टर कहते हैं, ठीक है ना, इसका जो प्रयोग किया जाता है दोस्तों मेनली रूप से यानी कि लाइन की सुरक्षा के साथ साथ ट्रांसफार्मर का भी सुरक्षा प्रदान करता है, तो दोनों के लिए यूज करते हैं, ठीक है ना। तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है दोस्तों ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है उष्मीय रिले निम्नलिखित सिद्धांत पर कार्य करता है। कौन सा रिले भाई? यानी कि उष्मीय रिले, ठीक है ना। तो देखिए यानी कि उष्मीय रिले जो वर्क करता है उसके बारे में बताना है ना, कौन सा रिले भाई? तो उष्मीय रिले है ना। और उष्मीय रिले जो दोस्तों यानी कि वर्क करता है वो हीटिंग इफेक्ट पे करता है, ठीक है ना। किस पे वर्क करता है? हीटिंग इफेक्ट पे वर्क करता है ना, हीटिंग इफेक्ट पे वर्क करता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है हीटिंग इफेक्ट? तो ऑप्शन ए में करा यानी यांत्रिक प्रभाव, तो यांत्रिक प्रभाव पे तो नहीं होता है, ये करता है हीटिंग इफेक्ट पे, जो कि ऑप्शन बी में दिया हुआ है हीटिंग इफेक्ट। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया है, यदि लोड का मान डैश से बढ़ जाता है तो अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर की सुविधा उपलब्ध की जानी चाहिए। यानी कि कितना से ज़्यादा अगर अर्थ लीकेज का वैल्यू अगर बढ़ जाए, ठीक है ना, अगर सॉरी कितना लोड का मान अगर बढ़ जाए तो अर्थ लीकेज जो है हर हाल में यानी कि कंपलसरी ही है कि अर्थ होना ही चाहिए। तो यानी कि इसका सीमा की अगर बात किया जाए दोस्तों, ठीक है, तो इसका सीमा जो है पाँच किलोवाट। अगर पाँच किलोवाट से ज़्यादा मान का अगर लोड हो तो वहाँ पे अर्थ कंपलसरी है, ठीक है ना, वहाँ पे यानी कि आर्थिंग जो है दोस्तों यानी कि कंपलसरी है, तो ये ध्यान रखिएगा। ऑप्शन ए में जो कह रहा है, ऑप्शन ए में कह रहा है एक किलोवाट, तो एक किलोवाट में अगर अर्थ नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है ना, तीन किलोवाट में, पाँच किलोवाट से पाँच किलोवाट से ऊपर जितना हो उसमें अर्थ कंपलसरी है ना। करेक्ट आंसर की बात किया जाए ऑप्शन सी में दिया है पाँच किलोवाट, करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। अब चलिए आज का अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहे हैं कि एमसीबी एक सर्किट को संरक्षित करता है, ठीक है ना। सबसे पहले जानते हैं एमसीबी है क्या। तो देखिए दोस्तों एमसीबी का सबसे पहले यानी कि फुल फॉर्म समझते हैं, यानी कि एमसीबी का, है ना। तो देखिए दोस्तों एमसीबी का जो फुल फॉर्म होता है ये मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है। क्या होता है? मिनिएचर, है ना, सर्किट ब्रेकर होता है, सीकेटी ब्रेकर लिख देते हैं।
सीकेटी का मतलब क्या? सर्किट, ठीक है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। और देखिए अब रही बात कि ये इसका यानी कि वर्क क्या है, यानी कि काम क्या है, ठीक है ना। अब रही बात ये इसका काम का, ऑप्शन ए में कहा है केवल शॉर्ट सर्किट, तो शॉर्ट सर्किट से सुरक्षा तो प्रदान करता ही है, साथ ही साथ अतिभार से भी सुरक्षा प्रदान करता है, लेकिन इस दोनों में केवल लगा है, तो इसलिए यानी कि ना ऑप्शन एक होगा ना ऑप्शन बी होगा। लेकिन सी में जो कह रहा है दोस्तों शॉर्ट सर्किट एवं अतिभार दोनों से, तो ये दोनों से यानी कि सुरक्षा प्रदान करता है। कौन? तो एमसीबी यानी कि मिनिएचर सर्किट ब्रेकर दोस्तों दोनों से सुरक्षा प्रदान करता है, शॉर्ट सर्किट से भी और अतिभार से भी, ठीक है ना। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है सर्किट ब्रेकर के ट्रिप कॉइल में किसके द्वारा ऊर्जा दी जाती है, यानी कि सर्किट ब्रेकर का जो ट्रिप कॉइल होता है ना, जो ट्रिप कॉइल जो होता है उसमें यानी कि किसके द्वारा यानी कि ऊर्जा दिया जाता है उसके बारे में बताना है। और देखिए दोस्तों यानी कि सर्किट, सर्किट की जो, सॉरी सर्किट ब्रेकर की जो ट्रिप कॉइल होता है उसमें जो यानी कि ऊर्जा परोसा जाता है या दिया जाता है वो डीसी वोल्ट है ना, डीसी वोल्टा से दी जाती है, जो कि ऑप्शन ए में दिया है डीसी वोल्टा। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है एक सर्किट ब्रेकर सामान्यतः तब कार्य करता है जब, देखिए सर्किट ब्रेकर कब वर्क करता है, ठीक है, उसके बारे में यानी कि बताना है। तो ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है ना, ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है कह रहा है पावर की सप्लाई करनी हो तो पावर की सप्लाई करने पर ये ऑन नहीं होता है, ना लाइन की जांच करना हो फिर भी ना ऑन होगा, और ना स्विच को ऑन करना हो फिर भी ना ऑन होने वाला है। जब लाइन में कोई खराबी आएगी तभी ये दोस्तों ये कार्य करता है। तो सर्किट ब्रेकर का मेन कार्य क्या है, जब लाइन में कोई खराबी आए तो उसको बताना। तो करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है ना। मैं आशा करता हूँ आप लोग सारा प्रश्न को अच्छा से समझे होंगे। अगर कोई प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट है तो प्लीज़ आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा, आपको जवाब बहुत जल्द मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।